बॉलिवूर्ड एक्टर शुषान सिंग राजपूत जिनके निधन के बाद कई सारे लोगों की स्टेटमेंट सामने आये थी लेकिन स्पीच एक फिल्म डिरेक्टर ऐसा भी था जिसने शुषान के निधन के साथ साथ उस शक्स का भी राज खुला जैसे चुड़ सकते हैं श अभिनाव कर्षप ने एक ओपन लेटर लिखा था शुषान सिंग राजपूत की निधन के ठीक पात इस ओपन लेटर के जरिये अभिनाव ने कई ऐसी बातों का जिक्र किया था जो बॉलिवूद के परदे के पीछी चुपे सच को सामने लेकर आती है अभिनाव कर्षप मैं ये भी कहा कि ऐसी कौन सी वजह हो सकती है कि किसी एक्टर को इस कदर दुनिया कॉल विदा कहना पड़े अभिनाव शुषान के मामले में सरकास से जाज करने की भी अपील की थी उन्हें लिखा था कि शुषान सिंग राजपूत का सिर्फ एक पहलू सामने आया है जिस तरहास से बॉलिवूड में हैस्टेग में तु मूर्मेंट के पक्ष में सब को सामे राया गया था तो मैं चाहता हूं कि शुषान सिंग राजपूत मामले पर भी अच्छे से जाज की जाए अभिनाम ने लिखा था कि शुषान सिंग राजपूत या शुषाज फिल्म ठर की करियर को बरबाद करते हैं इसी के साथ अभिना कश्रफ ने ये भी कहा कि मेरा भुनव भी शुषान सिंग राजपूत से अलग नहीं है क्योंकि मुझे भी शुषान की तरह ही मेरे साथ भी ऐसा ही विवार बॉलिवूड इंडस्री में हुआ जैसे शुषान के साथ भी थी दबंग के दस साल बात की है मैंने दस साल पहले दबंग टू इसलिए छोड़ी क्योंकि अरबाज और सोहिल खान मेरी खान फैमिली मुझे धंका कर मेरे करियर को कंट्रोल करना चाहते थे अरबाज ने अपनी ताकत के इस्तमाल से मेरी दूसरी फिल्म भी मेरे हातों से चीन ली जिससे मुझे काफी नुकसान हुआ दबंग की रिलीज के वक्त मेरी नेगिटिव इमेज को भी फ्रेम किया गया मुझे अलग लग नंबर से धंकी दी गई शुशान के हाथसे के बाद इस तरह की चीजों के बारे में खुलासा करना जरूरी है बॉलिवोड में साफ तोर पर नदर आ रहा है कि शुशान के हाथसे के बीछे भी कनेक्शन बॉलिवोड इंडस्ट्री का ही है जिसे च्छे पाने की कोशिश की जा रही है नेक्स नाइस रोश्किन की रिपोर्ट